अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि अच्छे होंगे हमेशा की तरह। सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी नए आने वाली वीडियो आपको जल्द से जल्द मिले। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ पिज़्ज़ा पाई डो की जो साथ बनता है, ये मेरी अपनी रेसिपी है, मेरी अपने ही आ, उसकी है, तो मैंने सोचा मैं आपसे शेयर करती हूँ। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम स्टार्ट करते हैं। ये मोज़रेला चीज़ मैंने आपको दिखा दी है क्योंकि मैं लिखना भूल गई थी और पहले रखना भी भूल गई थी। तो ये मेरे पास 250 ग्राम कीमा है, यानी एक पाव। पार्मेज़न चीज़ है, पार्मेज़न चीज़ अवेल नहीं है तो आप मायोनीज़ भी ले सकते हैं। ओरिगानो, चिली फ्लेक्स यानी कुटी हुई लाल मिर्च, चिली फ्लेक्स, गार्लिक पाउडर या गार्लिक पेस्ट यानी लहसुन पाउडर या लहसुन पेस्ट, जो भी आपके पास हो। ये काली मिर्च यानी ब्लैक पेपर, नमक टू टेस्ट, पपरिका या देगी लाल मिर्च, ये है ड्राई पार्सले या फ्रेश, या ये भी नहीं है आपके पास दोनों तो आप हरा धनिया भी ले सकते हैं। ये है कलौंजी, फेनल सीड। ये छोटे मीडियम से स्मॉल साइज़ की जो अनियन होती है वो अगर मीडियम भी होगी तो चलेगी, चॉप्ड अनियन। ये है बटर, मक्खन, और ये क्रीम है दो खाने का चम्मच, और ये थोड़ा सा ऑयल है, और ये है टोमेटो प्यूरी दो खाने का चम्मच यानी टू टेबल स्पून। अब अब हमने एक पैन लिया, उसमें हमने एक खाने का चम्मच मक्खन ऐड किया यानी बटर। उसके बाद हमने दो खाने का चम्मच ऑयल ऐड कर दिया ताकि ये बटर जले नहीं। जब ये मेल्ट हो जाएगा तो उसके बाद हम ये अनियन यानी प्याज ऐड करेंगे और इसे ब्राउन नहीं करेंगे, ट्रांसपेरेंट करेंगे। ये देखिए बटर है मेल्ट हो गया यानी मक्खन। अब इसमें हम प्याज को ऐड कर रहे हैं और इसको हम ट्रांसपेरेंट करेंगे, मेल्ट ब्राउन नहीं करेंगे। इसको ब्राउन नहीं करना, ट्रांसपेरेंट करना। ये देखिए ट्रांसपेरेंट हो गई, सॉफ्ट हो गई। इसके बाद हम कीमा ऐड करेंगे और इसको, इसका कलर चेंज होने तक ऐसे हम कुक करेंगे ताकि इसका पानी भी ड्राई हो जाए साथ साथ। इसका पानी जब ड्राई हो जाएगा, इसका कलर चेंज हो जाएगा, पिंक से ये वाइट हो जाएगा, तब हम इसमें सारे spices one by one add करेंगे। ये देखें इसका पानी भी ड्राई हो गया और ये कलर वाइट भी हो गया। अब इसमें हम ऐड करेंगे गार्लिक पाउडर या गार्लिक पेस्ट, लहसुन पाउडर या लहसुन पेस्ट, जो भी आपके पास अवेल हो, एक खाने का चम्मच यानी वन टेबल स्पून।
कुटी हुई लाल मिर्च यानी chilli flakes half teaspoon, paprika powder या देगी लाल मिर्च वन टेबल स्पून। इसके बाद हम ऐड करेंगे ओरिगानो वन टीस्पून, काली मिर्च यानी black pepper half teaspoon, tomato puree two tablespoon यानी दो खाने का चम्मच। मैंने इसमें कोई अभी पानी ऐड नहीं किया। अगर आपका मसाला जल रहा हो या पैन कोई दूसरा हो, मेरा नॉन स्टिक है इसलिए अगर आपका थोड़ा सा लग रहा है मसाला तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें हमने सॉल्ट यानी नमक शामिल किया टू टेस्ट, जितना भी आप पसंद करते हैं। फिर इसको मैंने थोड़ा सा भूना। इसके बाद मैंने ये ड्राई पार्सले, अगर आपके पास पार्सले फ्रेश है, अगर ये भी अवेल नहीं है तो आप हरा धनिया चॉप करके ऐड कर सकते हैं। फिर इसमें हम ऐड करेंगे क्रीम। मेरे पास ये लिक्विड में होती है तो मैंने टू टेबल स्पून ऐड किया है आपके सामने। आपके पास विप्ड होती है तो आप टू टेबल स्पून भर के ऐड कीजिएगा। और इसे मैं अच्छी तरह कुक करूँगी पाँच मिनट तक के लिए। फिर हम इसे साइड पर रख देंगे। अब ये जो हमने डो बनाई थी पिज़्ज़ा की डो पाई के लिए, अब इसमें मैं जो हाथ को ग्रीस करूँगी ऑयल से और इसके जो बबल्स हैं उसको पंच करके थोड़ा सा उसको लूज़ करूँगी। फिर इसके दो पोर्शन कर दूँगी, डिवाइड कर दूँगी नाइफ़ से, एक नीचे बेस के लिए और एक ऊपर फ्रंट के लिए। ये बहुत मज़े का बनता है, इसका क्रस्ट बहुत ज़बरदस्त होता है। जब आप बनवाएंगे तो आप कहेंगे वाह ये कितना ज़बरदस्त क्रस्ट है, क्योंकि आप जब इसे पिक्चर में अभी आगे वीडियो में देखेंगे इसका रिज़ल्ट तो यकीन जाने आपको ख़ुद पता चलेगा ये कितना क्रिस्पी या कितना टेस्टी होगा खाने में। और ये सबसे बड़ी बात, ये हैवी नहीं होता खाने में। इसमें एक पाई जब आप खाते हैं कोई भी मार्केट में या घर में जो बनाते हैं वो बहुत हैवी होता है इसका एक टैग जब आप खाते हैं, यानी एक हैवी फील होता है। इसको खाने के बाद आपको कोई भी हैवी फील नहीं होगा। आप इसको बेस्ट है ये आपके रमज़ान के लिए, अफ्तार मील के लिए आप इस चीज़ इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा अफ्तार रमज़ान से पहले। फिर आप इसे ख़ुद बनाएंगे आप रमज़ान में, और मुझे भी साथ साथ दुआओं में याद रखिएगा। इसे मैंने ये डिवाइड कर दिया।
इसे मैं ये बॉक्स में रख दूँगी ताकि ये इसके ऊपर हार्ड ना हो, इसे मैं कवर करके रख दूँगी। अब इसकी हम ये बेस बनाएंगे। इसको हम रोटी की तरह बेलेंगे। इसका जो बेस होगी तो ये थोड़ी थिन होगी, यानी पतली होगी, मोटी नहीं होगी। ये भी आप आगे वीडियो में देख लेंगे किस तरह मैं बेल रही हूँ। ये देखिए, अभी मैं ये आपको दिखा रही हूँ। इसको और मज़ीद बीच सेंटर में से पतला करना है। अब ये देखिए, मैंने ये फ्राई पैन में, फ्राई पैन को मैंने ग्रीस कर लिया था। अब इसको मैंने डो को, जो बेला रोटी को आपको नज़र आ रहा होगा ये कितनी पतली है, इसके बीच में जो सर्कल है आपको दिख रहा होगा, इसका पैन हल्का हल्का दिख रहा है ब्लैक कलर का। अब ये जो एक्स्ट्रा जो डो थी, जो बनी थी बेस, उसको मैं कट कर रही हूँ नाइफ़ से। इसको मैं प्रेस करूँगी हाथ से ताकि ये पैन में सेट हो जाए। ये डो जो एक्स्ट्रा बचती है ये बेकार नहीं जाती, इसका भी मैं कुछ ना कुछ बना लेती हूँ, मिनी पिज़्ज़ा बना लेती हूँ या कभी कुछ भी बना लेती हूँ, बहुत चीज़ें बन जाती हैं इसकी। अब ये देखिए, मैंने इसको हाथ से, फिंगर से प्रेस कर रही हूँ ताकि ये सेट हो जाए, शेप में आ जाए। ये देखिए, अब मैंने ये जो फिलिंग तैयार की थी चिकन की, ये देखिए आपको दिख रही होगी। अब मैं इसमें ट्रांसफ़र कर दूँगी और इसको स्पैचुला से स्प्रेड कर दूँगी ताकि ये लेवल में आ जाए। इसी एक पाव या दो सौ पचास ग्राम यानी टू फिफ्टी ग्राम्स में आप दो पाई भी बना सकते हैं, यानी टू। आ, मैंने एक ही बनाना था तो एक ही बन गया, वरना आप चाहें तो दो भी बन सकता है। इसको अच्छे से मैंने स्प्रेड कर दिया। उम्मीद है कि आपको मेरी बताने का तरीका समझ में आ रहा होगा। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये मेरी अपनी रेसिपी है, मैं अमूमन बनाती रहती हूँ। बहुत टेस्टी, बहुत ज़बरदस्त इसका क्रस्ट होता है। ये मैं ये नहीं कह रही कि मैं ख़ुद से बनाती हूँ, ये मेरी अपनी रेसिपी है तो मैं आपको ये इसका कमर्शियल कर रही हूँ। ये वाकई ही बहुत अच्छा, बहुत मज़े का बनता है। इसको मैंने अच्छे से स्प्रेड कर दिया बिल्कुल, ताकि कहीं इसकी ऊपर नीचे ना हो जाए, मोटी कहीं पतली इसकी लेयर ना हो जाए। अब इस पर मैं ये कलौंजी थोड़ी सी ऐड कर रही हूँ, बा, बाकी बाद में ऐड होगी। अब ये पार्मेसन चीज़ मेरे पास अवेल थी, आपके पास नहीं है तो आप मायोनीज़ के दो तीन चम्मच भी ऐड कर सकते हैं।
अब ये मोज़रेला चीज़ है, ये ज़रूरी है, इसमें मैं थोड़ी सी ऐड करूँगी, आप चाहें तो ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। मोज़रेला चीज़ दो पोर्शन में जाएगी, एक बेस में जाएगी, एक फ्रंट पे जाएगी। अब वो हमने ये बना के रख लिया साइड में। अब इसका जो फ्रंट का है डो है, ये जो इसकी ब्रेड है वो बना रही हूँ मैं। अब रो, रोटी की तरह बेलना है इसको। इसकी जो फ्रंट की जो बेस है वो मोटी ही, थोड़ी सी मोटी होगी, बहुत पतली नहीं होगी। अभी आपको वीडियो में शो हो जाएगा कि किस तरह है इसको रखना है। ये देखिए, इतनी, जैसे एक रोटी हम बेलते हैं उतनी नहीं होनी चाहिए। इसको मैं फिंगर से प्रेस कर रही हूँ ताकि ये सेट हो जाए पैन में। जो एक्स्ट्रा लेयर थी वो मैं इसको रिमूव कर रही हूँ नाइफ़ से, ताकि ये बिल्कुल लेवल में आ जाए। अब ये बिल्कुल सेट हो गया। अब इसमें हम मोज़रेला चीज़ ऐड करेंगे। ये देखिए, आप चाहें तो ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं, ये आपके ऊपर है कि आपको कितनी पसंद है। ये बहुत इसी का क्रस्ट होता है असल। बेकिंग टाइम ये है, प्री हीट मैंने ओवन कर दिया था आधा घंटा पहले 180 डिग्री सेंटीग्रेड पे, और इसे मैंने 20 मिनट इसे बेक किया है। 15 मिनट मैंने इसे बेक करने के लिए, बेक करने के बाद यानी मैंने इसे बाहर निकाला, साइड में ऑयल भी ब्रश से किया था। 15 मिनट ये देखिए बेक हो रहा है। 20 मिनट इसके पूरा टाइमिंग है। 15 मिनट मैंने इसे बेक किया। 15 मिनट के बाद मैंने इसे एक मिनट के लिए निकाला। ये देखिए, इसमें मैंने स्पून से ऑयल पोर किया साइडों में, आप चाहे तो ब्रश से भी कर सकते हैं। और इसे फिर मैंने मज़ीद पाँच मिनट के लिए बेक करने के लिए रख दिया।
ये पूरा टोटल टाइम इसका ट्वेंटी मिनट यानी बीस मिनट है। पंद्रह मिनट के बाद मैंने इसे बाहर निकाला, साइड में ऑयल ग्रीस किया इसके और फिर इसे मैंने मज़ीद पाँच मिनट के लिए बेक किया और देखिए ये रिज़ल्ट है। ये बहुत ही मज़े का, बहुत ही लजीज है। इस साइड में जो सॉस रखी है ये भी मेरी अपनी रेसिपी है, जल्द शेयर करूँगी आपसे। ये इसके साथ मैं बनाती हूँ और बहुत सारी ये डिप सॉस भी होती है, ये इसके साथ भी अच्छी लगती है और चीज़ों के साथ भी अच्छी लगती है। अभी देखिए मैं इसे कट करके भी आपको दिखा रही हूँ, आपको नज़र आ रहा होगा ये कट करने का अंदाज़ भी कितना क्रिस्पी लग रहा है। इसका क्रस्ट बहुत अच्छा बनता है। ये देखें, ये देखें, बहुत मज़े का बनता है ये। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये रमज़ान में बेस्ट है आप लोग के लिए। इसे डिनर में बनाइए, टी टाइम में बनाइए, आपकी मर्ज़ी है। ये बहुत टेस्टी, बहुत यूनिक मेरी एक अपनी रेसिपी है, मेरी अपनी जो मैं बनाती हूँ अमूमन। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मुझे दुआओं में याद रखिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कीजिए, मुझे फीडबैक दीजिए और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरी रेसिपी ट्राई कीजिए। देखिए बिल्कुल रेडी है। मैंने आप लोग के लिए कट किया था कि मैं आपको दिखाऊं। ये बहुत मज़े का। मुझे दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख़याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।